Hello everyone, hope you are all fine. So hope सब अच्छे से होंगे। सो, हमने स्टार्ट किया है जो आपका कंप्यूटर सेक्शन है 15 मार्क्स का। सो, ये भी इंपॉर्टेंट सेक्शन रहने वाला है, यहाँ से आपके क्वेश्चंस बनेंगे 15। और जो हमने जीके पोर्शन ऑलरेडी हमने स्टार्ट किया था वो ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। उसमें एक दो टॉपिक है, एक है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स और फॉरेन ट्रेड, वो मैं कवर करवा दूंगा आपको, साथ साथ मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ उन पे नोट्स। और बाकी जो आज हमने स्टार्ट किया है जो basic concepts of computer section जो आपका है 15 मार्क्स का, इसकी कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं, वहाँ से वो चीज़ें आप देख सकते हो। जैसा कि आपको वहाँ पे है, जैसा कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी है, उसमें ये नहीं है कि कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी पे डायरेक्ट जाना है, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ कंप्यूटर देखने हैं, कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर देखने हैं, वो सारी चीज़ें कवर करनी है। उसी के साथ साथ उसी पे आपकी टर्मिनोलॉजी भी कंप्लीट हो जाएगी, जैसे हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, रैम, रोम, ये सारी चीज़ें जो होंगी वहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगी। डायरेक्ट टर्मिनोलॉजी पे नहीं जाना, चीज़ें समझ नहीं आएंगी। सो बेसिक कॉन्सेप्ट्स, इंट्रोडक्शन, उसके बाद जैसे जो जो कंपोनेंट्स ऑफ द कंप्यूटर, वो सारी चीज़ें, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, इनपुट, आउटपुट, वो चीज़ें मैंने कवर की हैं, वो आप देख सकते हो। आज जो टॉपिक आपका एक वहाँ पे मेंशन था, ईमेल एंड इंटरनेट यूसेज, ये टॉपिक आपका कंप्यूटर में मेंशन है, ये आज हम कंप्लीट कर देंगे। सो, जो पी डी एफ्स होंगी वो आपको सारी प्रोवाइड की जाएंगी जो भी हमारे कंप्यूटर की होंगी। और आज हम स्टार्ट करते हैं जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा email and internet, internet usage, ये आपका टॉपिक एक है। सो, उससे पहले जो भी इस चैनल पे नया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले। और हम साथ साथ ही जो एमसीक्यू सेशंस होंगे वो भी स्टार्ट करेंगे, लेकिन साथ साथ आपका रीजनिंग और आपका जो कंप्यूटर होगा ये साथ साथ चलेगा और इसे हम जल्दी ही कंप्लीट कर देंगे। सो स्टार्ट करते हैं जो आज का टॉपिक है। उससे पहले जो भी इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है या जो भी पहले से भी देख रहा है, वो सबसे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ताकि इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है। सो स्टार्ट करते हैं। जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो है इंटरनेट। सो, सबसे पहले हम इंटरनेट पे देखेंगे, उसके बाद हमारा जो रहेगा वो ईमेल रहेगा, ठीक है ना। सो इंटरनेट की बात करें तो इंटरनेट जो है it stand for the international network. Internet जो होता है कंप्यूटर में, इंटरनेट इंटरनेट का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, सबसे पहले ये पता होना चाहिए आपको। वहाँ पे डायरेक्ट ये चीज़ें पूछी जाती हैं, तो वो है international I N T R, international N E T network. That means it's a international network जिससे डिफरेंट कंप्यूटर्स, डिफरेंट जो भी कंट्रीज़ होते हैं एक दूसरे से वो लिंक्ड होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। पूरी दुनिया में यहाँ पे एक दूसरे से कनेक्टेड हैं through our internet. So internet की जब शुरुआत हुई तो 1950 में इसकी शुरुआत हुई, यानी इसका स्टार्ट हुआ। और जो इसे फादर ऑफ इंटरनेट जिन्हें कहा जाता है वो है विंट सर्फ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछा जाता है who is called as the father of internet. तो विंट सर्फ को फादर ऑफ इंटरनेट कहते हैं, जिन्होंने इंटरनेट की शुरुआत की।
उसके बाद इंटरनेट की बात करें तो it is called network of networks. इसे डिफरेंट नेटवर्क्स का नेटवर्क कहा जाता है इंटरनेट, जिससे दुनिया एक दूसरे से कनेक्टेड रहती है। लोग एक कॉर्नर ऑफ वर्ल्ड के, कोई अमेरिका में बैठा है, सऊदी अरेबिया में बैठा है, तो एक दूसरे से कनेक्टेड है थ्रू इंटरनेट। हमारे पास जो भी है व्हाट्सएप से, इंस्टाग्राम से, सारा कुछ जो है ये सब किससे कनेक्टेड है, थ्रू इंटरनेट से। सो कंटिन्यू करते हैं आगे। Data move around the internet is called is controlled by protocol. देखो हम किसी को यहाँ से मैसेज भेजते हैं, फोटोग्राफ्स भेजते हैं, वीडियोस भेजते हैं, वो सारा डेटा जो होता है ना इंटरनेट पे, इसे कंट्रोल कर, कौन करता है, इसे करता है प्रोटोकॉल्स। अब प्रोटोकॉल्स क्या हैं ये आगे हम देखेंगे। प्रोटोकॉल्स किन्हें बोलते हैं, कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं। सो प्रोटोकॉल्स दो तरह के होते हैं। ये एक होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, यहाँ पे आपका फुल फॉर्म आता है, ये साथ साथ याद रखना है। डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है what is TCP, क्या होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। और दूसरा होता है आईपी, जिसे इंटरनेट प्रोटोकॉल्स बोलते हैं। दो तरह के प्रोटोकॉल्स डेटा को कंट्रोल करते हैं कि डेटा एक जगह से दूसरी जगह जब जाता है, कंप्यूटर के एक सिस्टम से दूसरी जगह जाता है, तो वो कैसे जाता है। जैसे व्हाट्सएप पे मैसेज भेजते हैं, व्हाट्सएप पे इमेज, इमेज भेजते हैं, फोटोग्राफ्स भेजते हैं जो भी, या वीडियोस भेजते हैं, वो किस तरह से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो कुछ प्रोटोकॉल्स उन्हें कंट्रोल करते हैं, जिन प्रोटोकॉल्स को हम transmission protocol and internet protocols बोलते हैं। ये चीज़ें आगे हम कवर करेंगे। So under TCP transmission control protocol and IP, a file is broken into a small parts by file server called packets. जब भी हम फाइल को सपोज एक व्हाट्सएप वाला आ, बंदा है, ये दूसरे को फाइल भेज रहा है, तो वो फाइल क्या होती है, वो छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेकअप हो जाती है, तो उस आ, को हम पैकेट्स बोलते हैं। फिर जाके जब उसके पास पहुंचती है तो फिर से वो कंपाइल अप हो जाती है। तो इस तरह का एक प्रोसेस होता है जो ट्रांसफ़र में होता है, और इसे ट्रांसफ़र ट्रांसमिशन हमारे पास टीसीपी और आईपी, ये दो तरह के जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो कंट्रोल करते हैं कि किस तरह से फाइल एक जगह से दूसरी जगह जाती है। तो इन दो प्रोटोकॉल्स का याद रखना जो आगे हम डिस्कस करेंगे। फिर वो फाइल क्या हो जाती है, छोटे-छोटे पैकेट्स में टूट जाती है, और जब दूसरे सर रिसीवर के पास पहुंचती है तो फिर से वो कंपाइल अप हो जाती है, तो उन्हें पैकेट्स कहते हैं। अब थोड़ी सी हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट जानते हैं कि कहाँ से शुरुआत हुई। देखो यहाँ पे जानते हैं history of computer, sorry internet. Under the first operational packet switching network याद रखना, जो पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क जिसका नाम था अर्पानेट। ये डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है कि पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क क्या, उसका क्या नाम था? उसका नाम था अर्पानेट, जो कि 1969 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया ने सबसे पहले स्टार्ट किया। इसका फुल फॉर्म भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट जहाँ पे भी ये एब्रीविएशन से फुल फॉर्म आएंगे अलग से इसे साथ साथ याद रखना, डायरेक्ट पूछे जाते हैं और बाद में भी हम ये चीज़ें कवर करेंगे। अर्पानेट का फुल फॉर्म था एडवांस, are से रिसर्च, पी से प्रोजेक्ट, ए से एजेंसी, एन से नेटवर्क। ये डायरेक्ट पूछा जाता है। तो जो उस दुनिया का पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क था वो अर्पानेट था। अर्पानेट क्या था, ये फुल फॉर्म इसका याद रखना, advance research project agency network, जिसको यूज्ड किया गया और इसमें 50 के बी सर्किट्स का इस्तेमाल किया, किलोबाइट्स का जो सर्किट्स थे उनका इस्तेमाल किया गया है। सो ये चीज़ याद रखना। उसके बाद मिड एटीज़ का जब पीरियड आया नाइनटीन एटीज़ में, तो नेशनल साइंस फाउंडेशन ने क्रिएट किया। उस वक्त जो नेशनल साइंस फाउंडेशन थी इंडिया की, उसने क्रिएट किया, एनएसएफ ने हाई कैपेसिटी नेटवर्क को बनाया। उसके बाद सो सबसे पहले अर्पानेट आया जिसने इंटरनेट की बुनियाद डाली। उसके बाद एनएसएफ जो थी मिड नाइन्टीज़ में आए, तो इन्होंने क्या किया ये आगे देखते हैं हम। सो इंटरनेट की स्पीड जो होती है, याद रखना कि कितनी स्पीड होनी चाहिए, कितनी कम ज़्यादा, ये डिपेंड किस पे करती है, ये बैंड विड्थ पे करती है। याद रखना, डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है कि जो इंटरनेट होता है इसकी स्पीड किस पे डिपेंड करती है, वो बैंड विड्थ पे। जितनी ज़्यादा बैंड विड्थ होगी उतनी ज़्यादा स्पीड होगी। ये एक चीज़ याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। अब इंटरनेट कनेक्शंस क्या होते हैं, देखो different types of internet connections होते हैं, किस तरह से हम इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है। अब देखेंगे कौन कौन से कनेक्शंस हैं हमारे पास। सो, पहली बात करें, पहला कनेक्शन है जिसे डायल अप कनेक्शन कहते हैं। देखो डायल अप कनेक्शन में क्या होता है, इसमें आपके पास जो टेलीफोनिक लाइन होती है उसे यूज़ किया जाता है टू कनेक्ट इंटरनेट। पहले क्या हुआ करता था, हमारे घरों में विल्स होती थी, टेलीफोनिक लाइन्स होती थी, हम उससे इंटरनेट को कनेक्ट किया करते थे, तो उसे डायल अप कनेक्शन कहते हैं। याद रखना इंपॉर्टेंट है। और मॉडम का यूज़ किया जाता है to connect telephonic lines with the computer. अगर हमें अपनी टेलीफोन लाइन को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना है, मतलब उससे इंटरनेट को कनेक्ट करना है, तो हम मॉडम का यूज़ करते थे। मॉडम का होता है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, तभी इसे मॉड्यूलेटर याद रखना, कभी भी कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से कनेक्ट करना होगा तो किस चीज़ का ज़रूरत पड़ती थी, मॉडम। डायरेक्ट एग्जामिनर भी पूछता है कि उस टाइम किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, मॉडम की। मॉडम क्या होता है, it's a modulator और डीमॉड्यूलेटर, ये दो चीज़ें आती है, आगे देखेंगे। मॉडम जो होता है ये डायल अप करता है, फ़ोन नंबर्स को डायल करता है ऑफ इंटरनेट सर्विस के आईएसपी, जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है, तब मॉडम वहाँ पे कुछ फ़ोन नंबर्स को डायल करता है और उससे आईपी एड्रेस जो होता है, जो इंटरनेट होता है, वो किससे कनेक्ट हो जाता है, आपका जो कंप्यूटर होता है वो इंटरनेट से कनेक्ट होता है, इसे डायल अप कनेक्शन कहते हैं। इससे भी हम इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास एक और चीज़ आती है जिससे हम इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं, वो है ब्रॉडबैंड्स। तो पहले भी आपने देखा होगा ब्रॉडबैंड्स का यूज़ किया जाता था। So term broadbands refers to the high speed internet. इसमें आपको इंटरनेट स्पीड काफ़ी ज़्यादा हाई मिलती है और फास्टर जो आपका ट्रेडिशनल जो आप पहले टेलीफोन लाइन से कनेक्ट करते थे उसमें इतनी ज़्यादा स्पीड नहीं होती थी जितनी इस ब्रॉडबैंड्स में मिलती है आपको। और इसमें telephonic lines to connect the internet greater greater speed than the standard. यहाँ पे आपको स्पीड भी काफ़ी अच्छी ज़्यादा मिलती है, यानी 256 के बी से ज़्यादा ज़्यादा मिलती थी इसमें ब्रॉडबैंड कनेक्शंस में। उसके बाद हम किससे कनेक्ट कर सकते हैं, पहले हम ब्रॉडबैंड के अंदर कुछ टेक्नोलॉजीज़ देखते हैं। So high speed technologies of broadband. देखो ब्रॉडबैंड में आप डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन का यूज़ करते हो, ये भी एक ब्रॉडबैंड के अंदर एक टाइप आती है, याद रखना। कभी डायरेक्ट एग्जामिनर पूछ सकता है कि डीएसएल का फॉर्म क्या है। पहले भी एसएसबी ने ये चीज़ पूछी है कि डीएसएल क्या होता है। तो इससे हम जो ब्रॉडबैंड की एक टाइप होती है जिससे इंटरनेट को कनेक्ट करते हैं, फुल फॉर्म पता होना चाहिए, digital subscriber line, DSL याद रखना, digital subscriber line. It's a popular brand broadband connection है, एक बहुत ही ज़्यादा फेमस ब्रॉडबैंड कनेक्शन है। मतलब आप अपने इंटरनेट, अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हो through this. Transmitting the digital data over the wires of local telephonic networks. इसमें लोकल टेलीफोनिक नेटवर्क से आप डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हो, यहाँ से वहाँ तक भेज सकते हो। और उसके बाद आप कॉपर टेलीफोनिक लाइंस का इस्तेमाल इसमें करते हो। ये एक टाइप है किसकी, ब्रॉडबैंड की, digital subscriber line. Second one हमारे पास यहाँ पे आती है, इसमें आप केबल मॉडम्स का भी यूज़ करते हो। किसका? देखो केबल मॉडम्स में क्या होता है, ये एनेबल्स द केबल ऑपरेटर्स को कि वो प्रोवाइड आपको ब्रॉडबैंड यूजिंग कोएक्सियल केबल्स का इस्तेमाल करके आपको वो ब्रॉडबैंड कनेक्शन देते हैं। यहाँ पे ट्रांसमिशन स्पीड थोड़ी ज़्यादा होती है, 1.5 एम बीज़ पर सेकेंड या उससे भी ज़्यादा होती है, थोड़ी उससे ज़्यादा होती है डीएसएल से भी। तो ये होता है केबल मॉडम्स का भी यूज़ करते हैं और उससे भी आपको ब्रॉडबैंड कनेक्शंस जो होते हैं, इंटरनेट कनेक्शंस मिल जाते हैं। कोएक्सियल केबल्स जो केबल्स घर में यूज़ होती थी उनका इस्तेमाल करके भी आपको वहाँ पर जो इंटरनेट कनेक्शन है प्रोवाइड किए जाते हैं। उसके बाद हमारा इसी में आता है फाइबर ऑप्टिक्स, जहाँ पे फाइबर वायर्स का यूज़ किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा स्पीड मिलती है आपको यहाँ पे। जो आजकल जो लाइंस आपके यहाँ पे फाइबर्स लगते थे ना, जियो ने फाइबर्स लगाए यहाँ पे, तो उसमें वो फाइबर लाइन का यूज़ किया जाता था, बहुत ज़्यादा स्पीड मिलती है। ये भी एक it's a type of broadband. तो कन्वर्ट्स था, इसमें इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स कैरिंग डेटा को लाइट में कन्वर्ट किया जाता है, डेटा टू लाइट, यानी तभी इस यहाँ पे स्पीड आपको हंड्रेड एम बीज पर सेकेंड से भी ज़्यादा मिलती है। तो जब इस तरह का आ, होगा उसे हम फाइबर ऑप्टिक्स बोलते हैं। उसके बाद ब्रॉडबैंड में एक आता है ब्रॉडबैंड ओवर पावर लाइन, मतलब पावर लाइन से भी आपको ब्रॉडबैंड प्रोवाइड किया जाता है, बीपीएल जिसे बोलते हैं।
इसमें क्या होता है, इसमें इसमें used electric power distribution networks को यूज़ किया जाता है। जैसे पावर घरों में डिस्ट्रीब्यूट होता है ना, उस वायर से भी, वहाँ से भी आ, क्या किया जाता है, जो इंटरनेट कनेक्शंस हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। ये ज़्यादातर रूरल एरियाज़ जो होते हैं, जो गाँव के विलेज वगैरह में, इससे भी इंटरनेट कनेक्शंस प्रोवाइड किए जाते हैं। The different types of broadband थी। अब हम देखते हैं हमारे पास एक टाइप आती है कनेक्शन की जहाँ से आप इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हो, वायरलेस वाईफाई, मतलब वायरलेस बिना कोई इसमें वायर्स का इस्तेमाल नहीं होता है, आप क्या कनेक्ट कर सकते हो, इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हो। देखो कैसे कनेक्ट करते हैं हम वायरलेस से कनेक्ट इंटरनेट। इसमें आपके पास आता है in wireless broadband connections radio link is use. इसमें रेडियो लिंक्स का, रेडियो वेव्स का इस्तेमाल किया जाता है। मोबाइल और फिक्स्ड, ये मोबाइल भी हो सकता है, आप एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हो, या फिक्स्ड रहता है। नो यूज़ ऑफ मॉडम और केबल, इसमें कोई केबल्स, कोई वायर्स, तार वगैरह कुछ नहीं इस्तेमाल होता है, जस्ट हमारे पास ये एक वायरलेस कनेक्शंस होते हैं। अब कौन-कौन से वायरलेस कनेक्शंस हैं हम देखेंगे जिससे हम इंटरनेट को कनेक्ट करते हैं वायरलेसली। वो हमारे पास सबसे पहले आता है वाईफाई। हम किसी को भी नहीं बोलते अपना वाईफाई ऑन करो, हम इंटरनेट कनेक्ट करेंगे, दैट्स वाईफाई। एक दूसरे से वाईफाई ले लेते हैं, फ़ोन पे या किसी के घर में लगा होगा उससे भी वाईफाई ले लेते हैं। तो वाईफाई का फुल फॉर्म है वायरलेस फिडिलिटी। सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखना, वाईफाई मींस वायरलेस फिडिलिटी, यानी इसमें कोई भी वायर्स यूज़ नहीं होती। Provide high speed internet connection आपको मिलता है यहाँ पे, होटल्स में, एयरपोर्ट्स में, स्कूल्स में, डिफरेंट जगह आप जाओगे वहाँ पे आपको वाईफाई प्रोवाइड किया जाता है। आप उससे इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो और फिर आप इंटरनेट चला सकते हो। तो इसे का हम कहते हैं वायरलेस फिडिलिटी। उसके बाद होता है वाईमैक्स, इससे भी आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो बिना वायर्स के। वाईमैक्स मतलब क्या हुआ, WiFi world wide interoperability for microwaves access. तो एस इससे भी आप इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हो। इसमें क्या होता है आपके पास यहाँ पे ये ऑपरेट करता है जैसे सिंपल वाईफाई ऑपरेट करता है वैसे ही काम करता है, बट इसकी स्पीड तो होती है वो लॉन्ग डिस्टेंस तक होती है। वाईफाई एक लिमिटेड एरिया तक ही आपको मिल सकता है, लेकिन इसकी स्पीड और इसका रेंज जो होता है वो काफ़ी दूर तक होता है, वहाँ से भी आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो। यही डिफरेंस होती है इन दो में। उसके बाद एक और आ, हमारे पास वो है mobile wireless broadband service. Mobile wireless broadband service क्या होता है, ये मोबाइल्स में आपके अवेलेबल होता है। ये इसकी स्पीड हंड्रेड के बीज पर सेकेंड होती है, तो वहाँ से भी आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो एक दूसरे के फ़ोन से। उसके बाद एक चीज़ आती है सैटेलाइट्स।
कभी सब कुछ बैठ जाता है, फिर इंटरनेट सैटेलाइट्स पे चलता है, तो also provide link for broadbands के लिए एक लिंक मिलती है सैटेलाइट से, useful for the remote areas, जहाँ पे बिल्कुल नेटवर्क नहीं है वहाँ पे सैटेलाइट्स का इस्तेमाल करके इंटरनेट को कनेक्ट किया जाता है। ये डिफरेंट वेज थे जिससे हम इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं, और ये याद रखना यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं इंटरनेट के रिलेटेड। अब हम इंटरनेटिंग प्रोटोकॉल्स, मैंने पहले भी आपको बोला था, पहले हमने टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोलिंग प्रोटोकॉल और आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल्स, पीछे मैंने आपको ये दो टर्म्स बोली थी। अब हम डिस्कस करेंगे प्रोटोकॉल्स होते क्या हैं। देखो, internet interconnecting protocols, protocols is a set of rules that governs the data communication. कुछ नहीं होता है, जस्ट रूल्स होते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह डेटा कैसे जाएगा, उनको कंट्रोल करने के लिए जिन रूल्स को हम प्रोटोकॉल्स कहते हैं। Protocols define what is communicated, how it is communicated and when it is communicated. कि कोई चीज़ कैसे ट्रांसमिट की जाएगी, कैसे कम्युनिकेट होगी, कब कम्युनिकेट होगी, कैसे होगी, इन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं जिन्हें हम प्रोटोकॉल्स कहते हैं। कंप्यूटर लैंग्वेज में उन्हें प्रोटोकॉल्स कहते हैं। अब दो तरह के प्रोटोकॉल्स होते हैं, एक हमने देखा था ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, दूसरा पढ़ा था इंटरनेट प्रोटोकॉल्स। पहले हम टीसीपी देखते हैं, फुल फॉर्म आपको यहीं पे याद हो जाना चाहिए। टीसीपी क्या होता है? Transmission control protocol. Provides a reliable transport service, provides that message sent from the sender to receiver are properly routed. हम किसी को मैसेज भेजते हैं, मैं सेंडर हूँ, मैं किसी अपने फ्रेंड को मैसेज भेज रहा हूँ, तो मेरी मैसेज एक प्रॉपर वे में वहाँ उसके पास पहुँचेगी, उस रिसीवर के पास रिलायबल ट्रांसपोर्ट की तरह पहुँचेगी। उस उस वहाँ पे जो प्रोटोकॉल फॉलो होता है वो होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इस चीज़ को आ, सही बनाता है कि किस तरह से मेरी मैसेज रिसीवर के पास आराम से पहुँच जाएगी बिना किसी परेशानी के। उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं जिन्हें ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल कहते हैं। ये है converts the message in packets at source. मेरे पास जो मैसेज होगी पहले उसे पैकेट्स में कन्वर्ट करेगी छोटे छोटे, फिर रिसीवर के बाद जाके वो पैकेट्स जो होंगे फिर से जुड़ जाएंगे। ये छोटे जब मैसेज भेजी तो छोटे छोटे पैकेट्स में ये डिवाइड हो जाएगी। जब पहुंचेगी रिसीवर मेरे फ्रेंड के पास पहुंची, फिर से वापस रीअसेंबल हो जाएंगे पैकेट्स और एक फाइल बन जाएगी, आप वहां ओपन कर सकते हो उसे। इस तरह के प्रोटोकॉल्स को हम ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल्स कहते हैं, जो इस चीज़ को कंट्रोल करते हैं। उसके बाद आता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। देखो इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या होता है? IP allows different Computers to connect different commutators जो होते हैं एक दूसरे से उनको कनेक्ट करने के लिए कंप्यूटर्स जो होते हैं, सारी यहाँ पे कंप्यूटर है, डिफरेंट कंप्यूटर्स को कनेक्ट करने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल काम करता है। कंप्यूटर है यहाँ पे, तो डिफरेंट कंप्यूटर्स को कनेक्ट करने के लिए जो प्रोटोकॉल्स इस्तेमाल किए जाते हैं वो होते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल, जिससे डिफरेंट कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं उसे बोलते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल। जब मैसेज भेजनी होगी तो उसको कंट्रोल करते हैं ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और एक कंप्यूटर दूसरे से कनेक्ट होगा, दूसरा तीसरे से होगा, तो उसके लिए क्या काम करता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल्स। एक और प्रोटोकॉल्स होता है जिसको बोलते हैं F T P. Full form साथ साथ याद रखना, ये डायरेक्ट पूछे जाते हैं। File transfer protocol, F T का मत, एफ टी पी का मतलब क्या होता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। सबसे पहले ये याद हो जाना चाहिए, एफ टी पी डायरेक्ट पूछते हैं वहाँ पे, what is the full form of F T P. So file transfer between any computer that is connected through internet. कोई भी दो कंप्यूटर इंटरनेट से अगर कनेक्टेड हैं, उनमें जो फाइल ट्रांसफ़र होती है वो किस प्रोटोकॉल से होती है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल से। ये चीज़ याद रखना। उसके बाद एक और प्रोटोकॉल आता है जिसे हम बोलते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, एच टी टी पी। पहले तो फुल फॉर्म याद होना चाहिए, एच टी टी पी का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol ये क्या होता है, इसे स्टेटलेस प्रोटोकॉल कहते हैं। क्या बोलते हैं, कौन सा प्रोटोकॉल है जिसे स्टेटलेस प्रोटोकॉल बोलते हैं, वो एच टी टी पी होता है। देखो H T P, H T T P क्या होता है। H T T P is the protocol that is used, इसे इस्तेमाल किया जाता है फॉर ट्रांसफरिंग हाइपरटेक्स्ट। कोई भी हाइपरटेक्स्ट, हाइपरटेक्स्ट का मतलब हो गया टेक्स्ट मैसेज होगी, ग्राफिक्स, फोटोग्राफ्स होंगे, image, sounds, videos etcetera between the two. दो कंप्यूटर के बीच में अगर आपको टेक्स्ट भेजना है, ग्राफिक्स भेजना है, इमेज भेजनी है, साउंड करनी है, हाइपर टेक्स्ट को ट्रांसफ़र करना है दो कंप्यूटर में जो इंटरनेट से कनेक्ट है, तो वहाँ पे जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है उसे हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म क्या है, ये कब यूज्ड होता है, स्टेटलेस प्रोटोकॉल किसे कहते हैं। और एच टी टी पी की बात करेंगे अगर, तो ये defines how the message are formatted and transmitted, कि किस तरह से मैसेज फॉर्मेट हो जाती है और किस तरह से वो ट्रांसमिट होती हैं, उसे H T T P control करता है। अब उसके बाद आता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसका फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। एच टी एम एल ये एक लैंग्वेज होती है, hyper text markup language H T M L, इसको यूज़ किया जाता है वेब पेज बनाने के लिए। जब आप, अ, जैसे कंप्यूटर पे गूगल पे कोई भी सर्च करते हो, जैसे पहला पेज खुलता है, फिर दूसरा पेज खुलता है, फिर उसके बाद तीसरा खुलता है, उनको हम वेब पेज बोलते हैं। और वेब पेज बनाने के लिए किस लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है, हाइपर टेक्स्ट का। आप जाओगे गूगल पे कोई भी वेबसाइट JKSSB लिखोगे तो पहला पेज आ जाएगा, दैट्स कॉल्ड वेब पेज। फिर उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे फिर से एक पेज आ जाएगा, उसे भी हम पेज वेब पेज बोलते हैं। उस वेब पेज को बनाने के लिए किस लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है। उसके बाद टेलनेट प्रोटोकॉल क्या होता है? टेलनेट प्रोटोकॉल कनेक्ट्स आपका पर्सनल कंप्यूटर जो है पीसी को कनेक्ट करेगा टू सर्वर के साथ नेटवर्क पे। अगर सर्वर के साथ नेटवर्क पे कनेक्ट करना है ताकि आपका कंप्यूटर नेट इंटरनेट से कनेक्ट हो जाए, तो आपका पीसी क्या होता है, पर्सनल कंप्यूटर, लैपटॉप्स वगैरह, उसको अगर नेटवर्क से कनेक्ट करना है तो उसके लिए टेलनेट प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाएगा। और ये यूज़ किया जाता है एल ए एन, लैन का मतलब है लोकल एरिया नेटवर्क, जो लोकल एरिया होता है वहाँ पे यूज़ किया जाता है। एल ए एन का फुल फॉर्म याद रखना, लोकल एरिया नेटवर्क पे। यूज़र नेम और पासवर्ड्स रिक्वायर्ड होते हैं, आप यूज़र नेम रखते हो, पासवर्ड्स ताकि ओपन कर सको। उसके बाद आता है हमारे पास एक और प्रोटोकॉल्स है जिसको हम बोलते हैं यूज़नेट प्रोटोकॉल। देखो यूज़नेट प्रोटोकॉल जो होता है इसमें बहुत सारे इंटरनेट यूज़र्स जो होते हैं टू एक्सचेंज their views, मैं, आप और डिफरेंट यूज़र्स इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं <clears throat> और अपने आइडियाज़ को, अपने व्यूज़ को वहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे से एक्सचेंज करते हैं, कॉमन टॉपिक पर बात करते हैं और नो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटर नहीं होता है, सब एक दूसरे से अपने आइडियाज़ शेयर कर सकते हैं, व्यूज़ शेयर कर सकते हैं। उस ग्रुप को हम बोलते हैं, वहाँ पे जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है यूज़नेट प्रोटोकॉल्स ग्रुप्स में यूज़ होता है। ये चीज़ें पूछी जाती हैं डायरेक्ट, कौन सा प्रोटोकॉल कहाँ पे यूज़ होता है। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है इसे ट्रिपल पी कहते हैं। ट्रिपल पी का फुल फॉर्म याद होना चाहिए, पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। ये क्या होता है? Point to point protocol is a dial account which puts your computer directly on, जो आपके कंप्यूटर को डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट करवा देता है। मॉडम इज रिक्वायर्ड, हाँ यहाँ पे मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर का इस्तेमाल होता है और यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो होती है पर सेकंड 9600 बिट्स पर सेकंड इसकी स्पीड होती है। ये पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल होता है, डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट करवाता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रोटोकॉल है हमारे पास वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। इसका फुल फॉर्म याद होना चाहिए डब्ल्यू ए पी, बहुत बार एग्जाम में पूछा है, wireless application protocol. Commonly use web browser होता है फॉर स्मॉल मोबाइल फ़ोन्स। आपके जो मोबाइल फ़ोन्स हैं वहाँ पे इंटरनेट को कैसे कनेक्ट किया जाएगा, वहाँ पे ब्राउज़र्स कैसे यूज़ किए जाएंगे, कॉमनली जो वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल आपके फ़ोन्स में इस्तेमाल होता है ये। नेक्स्ट हमारे पास आता है वहाँ पे voice over the internet protocol. ये क्या है? देखो voice over the internet protocol, V O I P full form voice over internet protocol, allows deliver of voice communication over the internet networks. एक दूसरे को वॉइस कैसे भेजी जाएगी, वॉइस कम्युनिकेशन एक दूसरे से कैसे करेंगे, उसके लिए जो नेटवर्क वहाँ पे यूज्ड होता है कौन सा, वो होता है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है। सो, हमारे सारे प्रोटोकॉल जो थे वो हमने डिस्कस कर लिए यहाँ पे।
इसके बाद हम देखेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है तो नेक्स्ट जो पार्ट आएगा उसी में आगे कंटिन्यू करेंगे इस टॉपिक को। जो हमारा topic email and internet usage होगा, एक दो तीन वीडियोस में हम ये कंप्लीट कर देंगे टॉपिक। इसके बाद हम देखेंगे टर्म्स ऑफ इंटरनेट। इंटरनेट में डिफरेंट टर्म्स यूज़ की जाती हैं, जैसे वर्ल्ड वाइड वेब होता है, वेब पेज कैसे बनाए जाते हैं, वेबसाइट क्या होती है, वेब ब्राउज़र क्या होता है। तो ये नेक्स्ट वीडियो में आगे हम कवर कर देंगे जो सारा होगा। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।